जैहिन दोस्तो आप सभी के इंवेश्टिंग लब से चनल पर सागत है दोस्तो आज हम बात करने वाली हैं PTM के बाइबेक और उसके उपर किस वज़ा से सवाल जो है वह उठ रहे हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो पेटियम इस कंपनी का नाम तो आप सभी ने सुना होगा और डेली आप इसको उपयोग जो है ट्रांजेक्शन मगरा के लिए करते ही होंगे अगर डिजिटल पेमेंट के बात आती है तो सभी का नाम जो है वह पेटियम जो है वह सबसे ज़्यादा उपर है लेकिन दोस्तो इसका सियर जो है जिस तरीके से प्रदर्शन करना चाहिए उस तरीके से इसने प्रदर्शन नहीं किया जब से यह सियर मार्केट पर लिश्ट हुई है तब से यह निवेसर जो है इस पर फशे हुए हैं और अभी तक जो है उसमें से निकल नहीं पाए है और कब तक ये नुकसान में होंगी इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता 75% गिरावट के साथ यह एक दसक के दोरां दुनिया की सबसे खराब रदर्शन करने वाले सेयरों के रूप में जो है इसका नाम सायम ने आया है जब इसका IPO जो है वा आया था तब इसकी valuation जो है वा काफी ज़्यादा high थी साथ ही साथ यह company जो है वा profitable भी नहीं थी और अभी भी यह profitable जो है वा नहीं है इस करन से इस सेयर की इतनी ज़्यादा जो है वा पिटाई हो रही है और लगातार हो रही है अब बात कर लेते हैं कि buyback के उपर दोस्तों जब भी कोई company जो है market से अपने ही सेयर को खरीबती है तब उसे जो है वा buyback कहते है जैसे मान के चलिए कोई भी company जो है जो share market पर लिश्ट है और वह जो है अपनी हिस्सदारी जो है वा बढ़ाना चाती है तो वह market में जो भी वरतमान में उसकी किमत होती है उससे कुछ प्रतिसत उपर जो है वा buyback ले आती है जिस पर जो है जो भी लोग अपने सेयर जो है वा देना चाते है वा सभी सेयरों को company जो है वा खरीद लेती है company जो है वा किस अनपात में सेयर को खरीदती है वा पहले से ही decide रहता है यानि ऐसा नहीं होता कि आप जितने सेयर आपके पास है उन सभी को company जो है वा खरीदी लेगी उसका एक detail वीडियो जो है मैं आपको फिर किसी वीडियो में जो है वा बताएंगे अब बात कर लेते हैं कि PTM के IPO के उपर इतना ज़्यादा सवाल जो है वा क्यों उड़ रहा है दोस्तो यह company जब से सेयर मार्केट पर लिष्ट हुई है तब से इसका सेयर जो है काफी ज़्यादा किरावट हो गई है company जो है 2150 रुपए की किमत पर जो है वा लिष्ट हुई आप से देखे तो इसका सेयर जो है 75% जो है वा तूट गया है company जो है अभी तक जो है वा profitable जो है वा नहीं हुई है और लगातर घाटे जो है वा रिपोर्ट कर रही है और कब तक यह profitable होगी इसके उपर भी कोई निश्चीतता जो है वा नहीं है SME company जो है अपने पास जो fund है उसका उप्योग जो है इस buyback को में करेगी जिसके पास company के पास जो cash बचा हुआ है वा cash भी खतम हो जाएगा जो इसके running capital के लिए चाहिए उसके लिए भी company को जो है दूसरे संदन जो है वा जुटाने होंगे SME company जो है वा buyback क्यों लेकर आ रही है इसके उपर जो है निवेसक जो है वा सवाल उठा रहे है साथ ही साथ company जो है जिस किमत पर अपना IPO जो है वा लेकर आए थी उससे कम किमत पर जो ही या buyback जो है वा होगा SME जो है जिन लोगों ने IPO में निवेस किया था उनको जो है कुछ खास फाइदा जो है वा नहीं होगा क्योंकि SME किमत आई-पियो की किमत के उपर नहीं चले जाती तब तक जो है उनको कोई फाइदा जो है वा नहीं होगा ऐसे में जो जिन्होंने pre-IPO में इनको इसे share में निवेस किया हुआ था जैसे जो company ने इसके pre-IPO में निवेस किया हुआ था वेसे भी जो है इस buyback पर अपना share जो है वह दे कर जो है वह निकल जाएगे ऐसे में जो आम निवेसक है उसको भी नुगसान होगा अब ऐसे में सवाल आता है कि company जो है वह buyback लेकर आ ही क्यों रही है तो इसके पीछे company का कहना है कि company जो है वह अपने support को value देनी चाहती है अपनी share की किमत को जो है वह value देना चाहती है इस वज़े से company जो है वह buyback लेकर आ रही है क्योंकि अगर company buyback लेकर आएगी तो investorों को इस share के उफर भरोसा बढ़ेगा और इस share की जो किमत में लगातार गिरावट हो रही है उस पर थोड़ा लगाम लगेगी इसका फायदा जो है वह जो institution है जिन्होंने पहले इसे IPO में निवेस किया हुआ था और जब एक साल बाद वे ऐसे share से निकलना चाते हैं तो इसमें जिस तरह की गिरावट आ रही है उस गिरावट को रोकने के लिए ये कदम जो हवा हो सकता है दोस्तो अगर आपको यह जानकारी अच्छे लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ share करने में कंजूसिन ना करें और अभी तक आपने अपना डिमेट एकांड नहीं खलवा है तो नीचे दिये हुए डिस्क्रिप्शन के मांधम से आप अपना डिमेट एकांड खलवा सकती हैं आपको अगर IIFL के साथ अपना खाता खुलवाते हैं तो आपको 10,000 रुपए का cashback bonus भी मिलेगा धन्यवाद